असलाम गरीकुम वेलकम बैक टु मैं चैनल तो आज मैं आप लोग के लिए दुबाड़ा उड़ी विजार मॉल की वीडियो लेकर आई हूं प्रीविएस वीडियो में काफी सवाल किये गए थे जिसका अंसर मैं इस वीडियो में दूंगी तो सबसे बहले मैं आपको बताओं आगली मैंने अंगुलर ब्रेश्यस लिये थे इसको हम डिफुर्न पिंटिंग्स में उस कर सकते हैं जो एक्सेजर्विएं चैनल बिए उसक्त मे इस इसका यह क्राशिय मन वह packing बिल रहे इनक्स वीडियो में जरू प्र रigh कऱनी तो इसकी प्राहर थी एक्रा कर गयूं ठरास पे मुझे सस्ते मिल रहे थें, लेकिन मुझे इसके ग्रंटी नहीं थी कि यह सही निकलेंगे या नहीं निकलेंगे, क्यूंकि वहां पर मैंने पता कि यह थें, तो ट्वएंटी फॉर पीस वीगोड़ ते फुल साइज यहां, इसमें एक हाफ में मिलता और यह फुल है लेकिन यह कंपनी बहुत अच्छी है आप देख सकते हैं किने सॉफ्ट थे ना यह मैं नेक्स वीडियो में ज़रूर यह ट्राइ करूंगी इसके बाद मैंने यह कैन्वस लिये थे जो के मेरे बने थे 450 रुपीज में यह थे 8 कैन्वस 8x8 6x6 4x4 और 2x2 कैन्वस थे पर मुझे 110 रुपीज का पड़ेगा उसके बाद मैंने यह बहुत देर बाद पहले तो मैं इसकी जगा बड़तन जिससे दोते हैं फॉर्म वल जो स्कॉच ब्राइट है मैं उससे यह काम किया हुए लिकिन अम बजह यह लेना ही पड़िया था वैसे भी बहुत स्ता मेरा थ अगर भी बड़ेगे लेते हैं तो यह मुझे भी अबपता चला है अगर हम सिंगल पीस लेते हैं तो वह मैं 200 इच एंक मिलेगी ठीक है लेकिन अगर हम फ्री प्री टे लेते हैं तो हमें 450 की बड़ेगी यह जिसमें six colors हैं ठीक है तो यह मैंने कालिग्राफी के लिए क्यों लेकिन मैंने 18 वाला लिया था इनकी बहुत जादा अच्छी थी ठीक है एक वह चोटा वाला था जो हम बच्पन में यूज करते हैं वह था 150 रुपीस का ये वही चीज है लेकिन इसकी क्वालिटी उससे बहुत जादा बहतर है तो इसमेदा से मुझे मेरे लिए यही इतने 18 क लेकिन इसमें 5 पीस हैं और ये मुझे बड़ा 400 का 390 पीस और इसके बाद मैंने ये स्केचिंग कर नहीं हूं तो इसके लिए मुझे रेजर का थोड़ा था मतला तो मैंने इसमेरा से ये वाली लिए एक नियू आया उनके पास पैंसल में पैंसल भी वह यही काम करती है वह हो थी 110 रुपीस की ये थी 400 उसके बाद पर मैंने ये स्केचिंग में यूज़ाता है ब्लेंडिंग करते हैं इससे ये मुझे एक पीस पढ़ रहा था 40 रुपीस का और मुझे ये जितने भी पीस हैना 6-7 पीस हैं ये मुझे पढ़ रहे थे 200 रुपीस के इसके बाद मैंने ये वाइट चार्कॉल पेंसिली ब्लेक चार्कॉल हार्ड में इसमें सौफट होता है और हार्ड होता है और एक और ता मुझे याद मी आ रहा है और साथ ही मैंने इस जीरो साइस का ब्रेश लिया था जो के बिलकुल बारीक आउट लाइनिंग करने के लिए अक्रैलिक पैं बना सकते हैं उसके बाद मैंने मेरीस के लेने थे लिकिन वहां पे अवेलेबल नहीं थे जो मैंने लेने थे और जो उधर थे वह बहुत एक्सपेंसिब थे वह थे 1100 एच और यह मुझे बढ़ा था 200 एच इसका भी मैं आपको बताती हूं कि मैंने इसको कैसे उसकिया और सब से जादा इंटरस्टिंग चीज़ के उर्दोबसार आगे जाकरे मुझे यह पेपर मिले हैं बहुत सब्सक्राइब कर दोंगी तो मुझे यह एच शीट जो है वह 80 रुपीस की बढ़ी है इसका साइज तकरीबन एक चार्ट की जैसे एक चार्ट होता है उस तरह का साइज ह तो इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है एक मुझे मिल रहा था 50 रुपीस का वह भी चार्ट का इस जिसका साइज था लेकिन इसकी क्वालिटी ज्यादा बहतर थी और सबसे बड़ी बाद चार्ट पर यह वाटर कलर्स एक डाली कलर्स थोड़ा ना वह पेपर स्वैल हो ज दूस्म में ठीक हैं को इसकी मैं ने आप वाटर कलर्स को यूजर को यूस्किया को वाटर कलर्स को जूम शड़ा कर रही है यह मैंने लूटर कलर्स गार शौर कर सकते kommtस्ष और साथ हम डिशाब हंदिः बहुत ऐड़ कर सकते तरप और साथ हम डेटेलिंग भी ब्रता कर सक तो मैंने उड़ बजार मॉलकी बनाई थी वो मैंने इस दफ़ा भी बनानी थी लेकिन उदर कुछ काम हो रहा था और अधर लाओ भी नहीं था लेकिन उन्होंने अलाओ कर भी दिया उता तो तब भी नहीं बना सकती क्योंकि वह स्टोर बढ़ा कर रहे हैं और इस वज़ा से पर बहुत जादा ना समान भी ख़़ा हुआ था लेकिन वहां से हम एजिली फाइन आर्स मेटीरियल जिस तरह कभी मटीरियल आपको चाहिए पेंटिंग प्राफ पैन आट मेटीरियल की दूर बहुत जादा व्राइटी है ठीक है कुछ चीज़हां से एक्सेंसिव मिलती है जो लास्ट जी पेंटिंग है वो मैंने यूज की है मार्केट कलर्स को जो मैंने दरास्ते ओडर किये थे इस पेंटिंग को बनाने के लिए मैंने एक्रैलिक कलर यूज की है और इस पेंटिंग को बनाने के लिए मैंने वाटर कलर यूज की है तो आप डिफरेंस देख सकते कि तीनों पेंटिंग्स में कितना हुड़क है तो अगर आपको मेरी जोड़ी सी एफर्ट अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा डाफ्रेस